नरेंद्र मोदी को 2014 में सपोर्ट मिला, 2019 में वो जो आपका एक और डिबेट हुआ था, दर्शकों को मैं बता भी दे रहा हूं, मुद्दे में उसमें हमने चर्चा की है कि किन कारणों से उनको वोट मिले थे, उन पर काम हुआ है, वो दूसरे के लिए मुद्दे नहीं हो सकते हैं। लेकिन BJP को जिन कारणों से नरेंद्र मोदी को सपोर्ट मिला है उन पर वर्क हुए हैं। इस देश में 370 हटाए गए हैं। जिस महबूबा मुफ्ती के साथ सरकार चलाने की बात जयदीप कार्णिक जी कर रहे हैं, समय आने पर इसी सरकार ने उसको उठा के जेल में डाला है और दिखा दिया है कि हम दोनों चीजें कर सकते हैं आपके साथ।
बाहर निकाला, बिल्कुल।
तो वो उस पर काम हुए हैं। अगर काम हो तो उस काम के आधार पर वोट कंसोलिडेट होगा कि घटेगा, पहली बात तो ये आती है, ये सोचने की जरूरत होती है। मेरे हिसाब से कंसोलिडेट हुआ है। हम आपस में अभी चर्चा कर रहे हैं, चार को परिणाम आएगा तो हम देखेंगे। अब सेकंड आते हैं कि मूल बात आती है, उत्तर प्रदेश और बिहार दो सबसे बड़े राज्य हैं, जहां की उत्तर प्रदेश में पिछले चुनाव में समाजवादी पार्टी बसपा मिलकर लड़ी थी। 19 परसेंट और 18 परसेंट दोनों को वोट था, सैंतीस परसेंट के आसपास वोट आए थे और सैंतीस परसेंट वोट में उनको सीटें मिली थी पंद्रह। सैंतीस परसेंट वोट में पंद्रह सीटें मिली थी। दोनों शक्तिशाली पार्टी थी और Congress का आपको पता है कहां तक जाके एक सीट पर छह परसेंट वोट पर सिमट गई थी। अब इस समय Congress और सपा मिल रही है। समाजवादी पार्टी को सबसे ज्यादा 2004 में पैंतीस पैंतीस सीटें मिली थी। वो जो समय था वो समय भारत के विखंडित राजनीति का था, फ्रेगमेंटेड मैंडेट था वहां उत्तर प्रदेश में उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर और 2007 में जब तक मायावती जी को बहुमत नहीं मिला वो एक दूसरे प्रकार था। छब्बीस परसेंट वोट उनका था, साढ़े चौबीस परसेंट बसपा का था और बीस परसेंट BJP को आई थी। BJP के खिलाफ विद्रोह था, पहले कल्याण सिंह निकाले गए थे, लाए थे और उनके कार्यकर्ता काम नहीं कर रहे थे। बयालीस परसेंट वोटिंग हुई, दस, दस सीटें पर BJP सिमट गई थी। आज की स्थिति में उत्तर प्रदेश 2007 से एक पार्टी को बहुमत दे रहा है लगातार, वो बदल गया है मनोविज्ञान। और BJP को लगातार विधानसभा में दो बार बहुमत मिली है, लोकसभा में दो बार मिली है। तो अब ये फ्रेगमेंटेड की ओर, और अखिलेश यादव ने ऐसा क्या काम किया है या Congress ने यूपी में जिससे लोग ये सोचेंगे कि BJP को हटा के फिर से दे दो और फिर से, तो सैंतीस परसेंट वोट में अगर पंद्रह सीटें आई थी तो कितना परसेंट वोट दोनों पार्टियां मिला के ले लेंगे, जरा कल्पना करिए दोनों को मिला करके कि वो सीटें जो है BJP की घट के तीस पैंतीस बत्तीस आ जाएगी।
इनको दिया जाए, ठीक है।
एक बिहार में आते हैं, बिहार में यही गठबंधन पिछली बार था और उनचालीस सीटें जो है एनडीए जीत गई थी। तो इस बार के सिचुएशन में यह बात सही है बिहार में कि नीतीश कुमार के साथ आने से BJP के जो कोर वोटर है या BJP केवल अपने कार्यकर्ता नहीं, उनको थोड़ा अच्छा नहीं लगा है और उसमें एक उदासीनता है और बीजे जेडीयू के उम्मीदवारों को लेके भी उदासीनता है, इसका कुछ असर वहां है। लेकिन क्या वो असर इतना ज्यादा है कि इसकी सीटें घट जाए और उनकी बढ़ जाएगी? एक दो राज्य और कह के फिर इसको कंक्लूड कर रहा हूं। दिल्ली में आ जाइए, सबसे स्ट्रांग ये माना जा रहा है कि दिल्ली है।
अब दिल्ली में BJP को 56 परसेंट वोट था, सातों सीट उसके पास थी। 22 परसेंट वोट जो है Congress को 18 परसेंट आम आदमी पार्टी को, दोनों का वोट अगर आप मिला देते हैं तब भी 16 परसेंट का अंतर है, 16 परसेंट का अंतर है। तो BJP के खिलाफ इतनी बड़ी लहर अगर हो गई हो कि दोनों मिलकर अगर छप्पन कर सकते हैं तो हो सकता है, लेकिन ये ये नॉर्मली ये सिचुएशन होती नहीं है सामान्य वोटिंग में कि ये ये इतना बड़ा परिवर्तन हो जाए। जो योगेंद्र यादव और दोनों इस बात पर एकमत है इस बार कि BJP पश्चिम बंगाल में नंबर एक पार्टी हो सकती है। मेरा भी अपना मानना है कि BJP 25 से ऊपर जा सकती है। मैं ये भी दावा कर सकता हूं कि उड़ीसा में BJP नंबर एक पार्टी हो सकती है, 8 से 12 13 तक वो जा सकती है। तेलंगाना में BJP Congress में संघर्ष है, दोनों के बीच हो सकती है। Congress को साउथ में, साउथ में क्या है, साउथ की टोटल एक सौ बावन सीटें अगर उड़ीसा को मिला ले तो BJP को सैंतीस सीटें थी और Congress को फिर भी वो सीटें, सीटें कम थी। तो Congress की जो सीटें थी वो दो राज्यों में थी, तमिलनाडु और केरल में। केरल में मेजर उन्नीस सीटें बीस में से ले गए हैं, कहां बढ़ेगा? तमिलनाडु में मेजर उनचा, उनके पास उनचालीस सीटें हैं, कहां बढ़ सकता है? तो इसीलिए जब आप, आप आंकड़ों पर जब आप जाते हैं ना, तो उस रूप में चीजें नहीं दिखाई देती है जैसे बनाई जा रही है, जो ये कह रहा है।
एग्जिट पोल 2024 1 जून शाम 6 बजे से लोकसभा चुनाव के नतीजे 4 जून सुबह 7 बजे से। देखिए चुनाव नतीजों से जुड़ी हर खबर सबसे पहले, सबसे सटीक, केवल Amar Ujala पर। Amar Ujala dot com.